नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ सुम्त शर्मा बड़ी खबर आ रही है आंदर प्रदेश के विशाका पटनम से जहां फार्मासिटिकल लेब में भीशन आग लगई रियक्टर फटने से यह आग लगी है हाथ से में साथ लोग घायर है जिन मैंसे द दिखाए दिया विशाका पटनम से बड़ी खबर जहां फार्मासिटिकल लेब में आग लगई भीशन आग लगी है रियक्टर फटने से यह हाथ सा हुआ हाथ से में साथ लोग घायर हैं दोखी हालत नाजुक लेब में आग लगने के बाद धुए का कुबार भैंकर कुब उट्टा हुआ नजर आया आसमान में कई किलो मीटर तक धुए का कुबार दिखाइती है आग की भीशन अपते भी आपको नजर आ रही होंगी सुचना के बाद दमकल के टीम वहां पर महुंचती है आग पर काबू पाने के प्रियास हो रहे हैं तस्विर आपको सामने हैं आंद्र प्रदेश के विस्साखा पर्टनम से बड़ी खबर जहां फ़र में अबीशन आप लगी है रियक्टर फटने से यह हाथसा हुआ साथ लोग जुलस गए हैं दो की हालत गंभीर बताई जा रही है लेब में आपको बाद धुए का गुबार रहा जो कि आसमान में जवलपूर से खबर है जहां चुनाओ से पहले महा कौशल में बड़े उलट फेर की संभावना है दिग विराई सिंग से मिले हैं भीजे बीनिता अरेंद्र जीत सिंग बब्बू दोनों की मुलाकात हुई और सियासी गर्मी बढ़ गई मुलाकात की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वाइरल हुई हैं हरेंद्र जीत सिंग बब्बू के कॉंग्रेस में शामिल होने की चर्चा है अब इस मुलाकात की बाद वीडी शर्मा पर गंभीर आरोफ लगा रहे हैं बब्बू लंबे समय से पाइटी के खिलाफ नजर आ रहे हैं बब्बू दो बार बीजे भी विधायक रह चुके हैं हरेंद्र जीत सिंग बब्बू आपकारी मंत्री भी रह चुके हैं हरेंद्र जीत सिंग तरुन मलोट में 2013-2018 में बब्बू को हराया था डिगविड़ा सिंग से उनकी मुलाकात हुई है और अब उनके कॉंग्रिस में जाने की चर्चाएं भी तेज हो गई है जवलपु से बड़ी खबर महा कौशल में बड़े उलट फीर की संभावना विधान सभाच चुनाओं से पहले ऐसा मिसली के रहे हैं क्योंकि ये मुलाकात हुई डिगविड़ा सिंग और हरेंदर जीट सिंग बब्बू की और इस मुलाकात के बाद कई सारे कयास लगा जा रहे है सोशल मीडिया पर तस्वीर हैं सामने आई है अरेंदर जीट सिंग बब्बू के कॉंग्रेस में शामिल होने की चर्चा है अब अर्देश दक्षप्री शर्मा पर गंभीर आरोप लगा रहे हैं बब्बू लंबे समय से पायती के खिलाफ भी नजर आ रहे हैं बब्बू दो बार बीजेपी के विधाक रह चुके हैं आपका रिमंत्री भी रह चुके हैं तरुन भनोट ने 2013-2018 में बब्बू को हराए था अगर कॉंग्रिस की बात करें तो दिखुजर सिंग की बात करें तो राजनती के चानक की वो कहे जाते हैं और उनकी मुलाकात हुई है हरेंज जुदीत सिंग पब्बू से अधिक जानकारी के लिए हम बात्शित करेंगे संबादा था पवन पटेल चुड़े हुए हैं फोन पर पवन इस मुलाकात से कई सारे कयास अब लग रहे हैं क्योंकि बब्बू पाइटी के खिलाफ नजर आ रहे थे इस दोरान उनोंने कई बड़ी बाते भी कही हैं कि कुछ लोग शड़ेंतर रच रहे हैं और पाइटी को नुकसान पहुंचा रहे हैं यह गुटबाजी का परड़ाम है जिसके कारण इस पर की बाते निकल कर आ रहे हैं जबकि केंदर सरकार में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी और मध्य परदेश में उक्यमंतरी शिवराज सिंग चौहान बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जहां परिवार को जिन्दा जलाया है इसके साथ ही उनके परिवार के लोगों को जेल भी दे जायता है तो बबू की बात पर जो है अभी कुछ भी कहना संब्वाव नहीं लेकिन उन्होंने आखरी में यह जरूर कहा कि बहुत जल्द समय आने पर वो कुछ नए खुलासे करेंगे कुछ लई बातें भी सामने आएंगी तो आने वाले समय में वपू क्या करेंगे क्या कहेंगे या कहां रहेंगे ये कहना मुश्किल है लेकिन खिलाल जो तस्वीरें सामने आई हैं उससे चर्चाओं का बाजार गर्म है और बीजेपी में ये कायरतन हो रहा है ये तस्वीरें आपके सामने मंच पर पहुंच चुके हैं जेपी नड़ा अरुन साव आपको नजर आ रहे होंगे उमा तो आपको वहाँ पर नजर आ रहे होंगे तो बिलास पुरम है आपसे कुछी तेर बाद जन सभा को संबोधित करेंगे बीजेपी के राष्टिय अध्यव जेपी नड़ा उससे पहले ये समान स्वागत धरमला कौशिक भी वहाँ पर मौझूद है और उनसा भी वहाँ पर मौझूद है बीजेपी के तमाम दिग्गर जनता वहाँ पर मौझूद है अपसे कुछी देर में इस आम सभा को जन सभा को जेपी नड़ा संबोधित करने वाले हैं अगर कि देर के लिए भार्टी जनता पार्टी के इसक्ति प्रदेश के अज्यक्ट जित्यक्ति ने लगाता शक्तिंजा में अन्यक्ति हाँ इसक्ति हम संपन कर रहे हैं ऐसे इसक्ति है बिलाद कुल्वक्त प्रवाचे के ज़्यक्त प्रिया सांता आर्वाली रुप्राजी को जोड़ा सालियों के साथ पाजरा मतिश करता हाँ अन्यक्ति हाँ अन्यक्ति हाँ अन्यक्ति हाँ इसक्ति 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 हाँ इ लोज मगी जिंदार जंद पीनना调ट जंद पीनना जिंदार आजह समय को मैं आद समो धनगा देज आजड़ी कि खानली के देरा मा ये परसाद के मुतसर मा अतेुर बीज अभ़़क पन्जमा है हो आप सब धन्ला मैं प्रालगी के अपर आप सब देर नियाद धाली अपन नभी के पावन तर्ट माम हमाया के आचन और विलाथा गाई के नरिमा आप पूलिया के सल राविदी के अथ्यां आधरी तरफ फटात मैंटा जी हमादी स्कार हुए है एक पुर्ण आप तर्फ विलाथा गाई अध्याट अधियार अधियाद स्क्रेश्वार्ण नेड़ के अधिया अध्यार फोड़ाट जी अध्यार वाइटी के रासी उपहत है चलिए आगे बढ़ते हैं वजय लक्षमी साधो की घर में बीजे पी ने सेंध लगा दी है साधो की बहन प्रमिलास साधो ने बीजे पी जोईन कर ली राश्ट धक जेपी नड़ा और सीम श्रासिंग चौहान ने उनको बीजे पी जोईन कराई है बीजे पी के सदस्ता दिलाई है आपको बता दें महेश्वर से कॉंग्रेस की विधायक हैं वजय लक्षमी साधो और उनकी बहन प्रमिलास साधो ने अब बीजे पी जोईन कर दी है सितराम साधो को क्या सम्मान दिया कॉंग्रेस में यहां तक कि उनकी कभी स्रद्धान जली सभा तक नहीं रखी सितराम साधो को निमाड का गांधी बोला जाता है मडलेश्वर में कही है कि स्टेच्यू है उनका जवाब देमर को कॉंग्रेसी क्या मजूरी रही आपको तो विजे लक्षमी साधो की बहन प्रमिला साधो बीज़पी में शामिल हो गई है नियूज एतीन से बात करते हुए प्रमिला साधो ने कहा कि उपेक्षा की विरास नहीं कांग्रेस शोड़ी है उन्होंने अपने ग्रह ग्राम में पिता सीता राम साधो की प्रित्मा नही पिता के फोटो नहीं होने पर सवाल उठाए। परिवार कानाता चोड़कर आज भाजपाजवाइन करी राष्टे अध्यक जेपी नड्डा जी के साथ देखिए पहले तो मैं एक बात आपको बता दूँ पिता जी को निमाड का गांधी बोला जाता है निमाड के लिए खास करके बलाई समाज के लिए बहुत प्याग किया तो यह बताइए मुझे कि कॉंग्रेस में पिताजी के सम्मान में क्या किया क्या मंगले शुर में जहां वो 1948 से मले थे 1948 से मले थे एक स्टेचू लगा है क्या उनका फोटो पी सीची में लगा है तो इसी पचर्चा करने के लिए सीधे हम रुक करेंगा हमारे से योगी और से हमारे साथ चुड़ गए हैं इस समय अरुन प्रमिला साधो के बीजे पी जुआइन करने पर क्या लगता है कितना फायदक बीजे पी को हो पाएगा बिल्कु देखिए जो इस छेत्र की नेता है विजाए लक्षमी साधो पूर मंत्रिये कांग्रेस की विधाय कि उनकी सगी बहन है प्रमिला साधो और उन्होंने जे पी नडड़ा के सामने बीजे पी जुआइन किये हो करीब सौ से जादा कार्टाओं ने कांग्रेस बीजे पी जोइन की है तो यहसे मैंने कहीं न कहीं इस छेत्र में बीजे पी की स्थी मजबूत हुई है क्योंकि अगर खरगोन जिले की बात की जाए तो यह पर विधान सभा की 6 सीट हैं और 6 की 6 सीट कांग्रेस के पास हैं बीजे पी का पिछले चुनाओं में यहां पर जा रही है जिससे की बीजे पी की बापसी हो सके इसी कड़ी में एक कदम माना जाएगा कि प्रेमला साधो को बीजे पी जोइन कराई गई है साथी सौकर करता भी कांग्रेस के हैं वो बीजे पी जोइन किये तो कहीं न कहीं बीजे पी जरू मजबूत होगी और जो विजे महेसर से अगर उनको टिकेट मिलता है तो वो चुनाओ लड़ेंगी हो महेसर से उनकी बहन विजय लक्षमी साधो अभी विधाया है कि तो यसे में दोनों बहनों की टककर भी हो सकता है आगे चलकर देखने को मिले आगामी विधासवा चुनाओं में लेकर जल्चस्प लगाने के लिए बाहरी सूर्मा पहुंचना शुरू भी हो चुके हैं गौालिय चंबल जैसे सिंधिया का गड़ कहा जाता है उसमें सैंध लगाने के लिए कॉंग्रेस और आमाद्वी पार्टी दोनों की सूर्मा इसी हफते ताल ठोकते हुए दिखाई देंगे हलाकि बी गौलियर चंबल अंचल वो क्षेत्र है जिसने साल 2018 में सूबे में कॉंग्रेस की सरकार बनाने में एहम भूमिका निभाई लेकिन इसी क्षेत्र के विधायकों की बगावत से कॉंग्रेस को सत्ता गवानी पड़ गई यही वज़ा है कि कॉंग्रेस इस सक्षेत्र को हर हाल में नकिवल फिर से फतह करना चाहती है बलकि पहले मिले जख्म को जीत से भरने की तमना रखती है लेकिन ये इतना आसान नहीं होने वाला क्योंकि अब आम आदमी पार्टी भी चुनाओं में पूरा जोड लगाती एक बड़ी रैली ग्वालियर में करेंगे प्रदेश अध्यक्ष रानी अग्रवाल का दावा है कि रैली को देख कर दूसरे दलों में हल्चल मत जाएगी आपको देखने को मिलेगा। बीजेपी और कॉंग्रस में आम आदमी पार्टी तो अंचल में दखल अंदाजी करने की कोशिश कर रही है। गौलियर चंबल में जो हालत पिछली दफ़े कॉंग्रस पार्टी की थी उससे थोड़ा बहतरी होगी कमजोर नहीं होगी। पहले एक स्पर्श पुजा है सिंधिया जी कोई चिनोती नहीं है। सिंधिया जी चिनोती हैं बीजेपी वालों के लिए। आप पार्टी की जहां तक सवाल है वो कोशिश जरूर करेंगे। लेकिन नुकसान किसका करेंगे तो समय बताएगा। कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी दोनों ही दल सत्ता में मौजूद बीजेपी को घिरने में कोई कसर बाकी नहीं रखने वाले। लेकिन फिर भी बीजेपी दिखाने के लिए ही सही खुद को निश्चिंत बताती है। कहती है दिन के सपने कभी पूरे नहीं होते और केजरिवाल से तो फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। चुनाव है चुनाव में सारे राजनेतिक दल के लोग आते हैं लेकिन आम आदमी का मद्यपरदेश में उतना असर नहीं है जितना लोग सोच रहे है। कैसे करेंगे तो इसी के साथ ही 23 की महा भारत में फिलारत नहीं